हेलो बच्चों, क्या हाल चाल? बढ़िया एकदम। So I welcome all of you to the Alpha series for class 11 physics. और अभी हम पढ़ रहे हैं Vectors और आज है उसका लेक्चर नंबर 8। तो लेक्चर नंबर 8 में हम पढ़ेंगे Position Vector and Displacement Vector. तो वैसे तो ये बहुत ही आसान सा टॉपिक है और हो सकता हो आप पहले से पढ़ चुके हो, पर मैं आज आपको Position Vector और Displacement Vector का फील देने वाला हूं, उसका कॉन्सेप्ट एकदम बढ़िया से आपके दिमाग में फिट करने वाला हूं, क्योंकि ये Position Vector और Displacement Vector आगे आने वाली पूरी फिजिक्स में काम आएगा। साथ ही साथ हम Position Vector और Displacement Vector के बढ़िया बढ़िया सवाल लेकर आए हैं जिसको हम धुआं धुआं कर देंगे। तो तैयार हैं आप? जल्दी से कॉपी और पेन निकालो, नोट्स बनाना स्टार्ट करो। और जो एकदम ही आलसी बच्चे हैं वो इस लेक्चर के पीडीएफ नोट्स भी डाउनलोड कर सकते हैं हमारी वेबसाइट www.physicswallah.alakpandey.com पर जाकर। वेबसाइट का लिंक नीचे कमेंट में और डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा। तो शुरू करें। Yes, my name is Alakh Pandey and this is your beautiful सा चैनल Physicswallah. तो शुरू करते हैं भाई लेक्चर नंबर 8। टुडेज गोल, आज का गोल है Position Vector को समझना, Displacement Vector को समझना और इनके ऊपर मस्त मस्त सवाल धुआं धुआं करना। शुरू करें तो स्टार्ट करते हैं भाई Position Vector से। पहले ये समझते हैं कि Position Vector की जरूरत क्या पड़ी। एक छोटी सी कहानी। तुम्हारी मम्मी ने तुम्हें घर से बाहर भेजा, किस लिए भेजेंगी? क्रश से मिलने तो भेजेंगी नहीं कि जाओ अपने क्रश से मिलाओ, है ना। वही भेजेंगी सब्जी मंगाने के लिए। 2 किलो आलू ले आना, 1 किलो बैगन ले आना, 2 किलो टमाटर ले आना। याद रखना वरना बहुत पिटोगे घर आके, <laughs> है ना। एक दो चीज छूट जाती बहुत पिटते हैं। तो तुमको वही झोला दे के भेज दिया कि 2 किलो आलू, 1 किलो बैगन और 2 किलो टमाटर लेके आना। अच्छा, झोले को तुम बाहर बहुत छुपाते हो ना कि वो बाजू वाली लड़की ना देख ले, गंदा सा झोला लेके आ गए। मम्मी वही देती है ऐसे छुपाते हुए, झोला तो है ही नहीं पास में, एकदम स्मार्ट बन के निकले। अच्छा, निकलते ही रास्ते में मम्मी का कॉल जरूर आता है एक बार। किस लिए? कुछ ना कुछ वो भूल जाती हैं, है ना, कि धनिया ले आना, नींबू ले आना वगैरह वगैरह। तो मम्मी का कॉल आया, तुमने उठाया। मम्मी ने बोला हेलो कहाँ हो? तुमने बोला यहीं है। मम्मी ने बोला कहाँ हो? तुमने बोला यहीं है। मम्मी ने बोला सही सही बताओ कहाँ हो? तुमने कहा रोड पे है। मम्मी ने कहा चप्पल मारेंगे। <laughs> तब तुमने बोला वो ठग्गू भैया की दुकान है ना, उससे 10 मीटर आगे। ऐसे ही नाम होता है ना ठग्गू भैया की दुकान, जो ठग लेते हैं, ऐसी दुकान होती है हर मोहल्ले में। तो बोला ठग्गू भैया की दुकान से 10 मीटर पे है। अब मम्मी को तुम्हारी लोकेशन परफेक्टली समझ में आ गई। क्यों? क्योंकि अब तुमने एक रेफरेंस पॉइंट दिया। पहले मम्मी ने पूछा कहाँ हो, तुमने कहा यहीं है। यहीं मतलब कहाँ? मम्मी ने पूछा कहाँ हो, तुमने कहा यहीं है। यहीं मतलब कहाँ? तुमने कहा रोड पे है। रोड तो भाई पूरी दुनिया में है। जब तुमने कहा ठग्गू भैया की दुकान से 10 मीटर पे है, मम्मी एग्जैक्टली समझ गई तुम कहाँ हो, मतलब अभी तुम घर वापस नहीं आए हो, अभी दूर हो। तो मम्मी ने कहा भैया <laughs> चाटू नींबू ले आना। <laughs> तो कहानी का मोरल ये था <laughs> कि चार नींबू लेके आने नहीं, कहानी का मोरल ये था कि किसी की एग्जैक्ट लोकेशन जानने के लिए एक रेफरेंस पॉइंट बहुत नेसेसरी होता है। जैसे तुम्हारी एग्जैक्ट लोकेशन क्या थी, ठग्गू भैया की दुकान से 10 मीटर आगे को। तो यही है Position Vector. जरा समझते हैं Position Vector को। If you want to specify position of a point, if you want to specify position of a point, you need to have a reference point. You need to have a reference point and this reference point is called origin. भाई हम लोग किसी भी चीज की पोजीशन किसके रिस्पेक्ट में बताते हैं? ओरिजिन के रिस्पेक्ट में। अगर रेफरेंस पॉइंट ही ना हो तो पोजीशन बताने का कोई मतलब ही नहीं है। फिर तो यही बात हो गई, यहां है, यहां है, यहां है, कहां है? ठग्गू भैया की दुकान से 10 मीटर आगे। तो if you want to specify position of a point, you need to have a reference point. एक रेफरेंस चाहिए। और बच्चों उसी रेफरेंस पॉइंट को फिजिक्स में या मैथ्स में हम क्या बोलते हैं? ओरिजिन बोलते हैं। ठीक है, शुरू करते हैं कहानी को। हमारे पास यहाँ पे एक एक्स डायरेक्शन है, एक वाई डायरेक्शन है। ओरिजिन कहाँ पे होती है सबको पता है, यहाँ पे ओरिजिन होती है जीरो कॉमा जीरो पे। ठीक है, मान लो कोई पॉइंट P स्पेस में है, इस जगह पर P पॉइंट स्पेस में। P पॉइंट कितना दूर है ओरिजिन से? ओरिजिन से इसकी दूरी क्या है? तो हम बोल देंगे भाई इधर हम चले x डिस्टेंस, इधर हम कितना चले x डिस्टेंस, और इधर हम चले y डिस्टेंस। हम x चले y चले, P पे पहुंच गए। P का कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा? X कॉमा y हो जाएगा, है ना। P पॉइंट पहुंचना था ओरिजिन से, कैसे पहुंचे? X चले इस तरफ, y चले इस तरफ, पहुंच गए P पॉइंट में। तो एक तरीका तो यह है कि ऐसे चले ऐसे चले और पहुंच जाएं। एक तरीका क्या है, सीधा ओरिजिन से हम P पे पहुंचे, ए ऐसे सीधा ओरिजिन से P पे पहुंचे ऐसे। बच्चों जो सीधा ओरिजिन से P को ज्वाइन करता हुआ वेक्टर है इसी को बोलते हैं Position Vector. सिंबल यूज करते हैं आर वेक्टर। सीधा ओरिजिन से जब P पॉइंट को हमने ज्वाइन किया तो इसी को बोलते हैं position vector of a point with respect to, किसके रिस्पेक्ट में? ओरिजिन के रिस्पेक्ट में। अब मैं कहूं मुझे आर वेक्टर लिखना है, मुझे आर वेक्टर लिखना है, ऐसे नहीं चलेगा, मुझे आर वेक्टर लिखना है भाई, कैसे लिखेंगे? थोड़ा सा पैरेललोग्राम लॉ यूज कर लेते हैं। ये वेक्टर x है बच्चों, ये वेक्टर y है। अच्छा, पैरेललोग्राम कंप्लीट करते हैं बच्चों। ये वेक्टर भी कितना हो जाएगा, ये वेक्टर भी कितना हो जाएगा, ये y तो ये y, तो एक वेक्टर x हो गया, एक वेक्टर y हो गया। कैसे ज्वाइंट है? टेल से टेल, ताल से ताल मिला, और इनके डायगोनल से निकल रहा है आर वेक्टर। तो भाई पैरेललोग्राम लॉ क्या कहता है कि आर वेक्टर क्या होगा, इस वेक्टर का और इस वेक्टर का सम।
बच्चों ये वेक्टर क्या हो जाएगा भाई, इस तरफ कितना चले x, किस डायरेक्शन में, x के डायरेक्शन में। इस तरफ का यूनिट वेक्टर क्या होता है आई कैप, तो ये हो जाएगा एक्स आई कैप। इस तरफ कितना चले y, इस तरफ का यूनिट वेक्टर लगा दिया वाई जे कैप, ये हो गया vector. What is r vector? It is sum of this vector and this vector by parallelogram law. तो हम बोल सकते हैं r vector is equals to x i cap plus y j cap. इसको बोलते हैं बच्चों position vector of point P with respect to origin. Clear हुई बात? ओरिजिन से सीधा सीधा एक वेक्टर P पॉइंट को जो जोड़ता है इसको बोलते हैं Position Vector. कैसे लिखते हैं? X I cap plus y j cap. Clear है? ओरिजिन से P पहुंचने का तरीका जौ जौ, एक तो ये तरीका है खचक खचक, एक क्या है सीधा कूद कर ऐसे पहुंच जाओ सुट। मैंने कहा इसी को बोलेंगे Position Vector. कैसे निकालेंगे? एक x एक y, पैरेललोग्राम कंप्लीट किया, ये y तो ये y। अब ये डायगोनल है, डायगोनल क्या होता है? Vector sum of this and this. तो मैंने बोला ये वेक्टर कितना हो जाएगा एक्स आई कैप, ये y j cap, r is equals to x i cap plus y j cap. Note करना हो नोट करें, पॉज करके मैं पांच तक गिनूंगा, एक दो तीन चार पांच, पॉज करके नोट करना भाई। आगे बढ़ते हैं। अच्छा, position vector specifies the position of a particle in space with respect to an origin. ये बात मैंने आपको बता दी। Position Vector क्या करता है? Specify position of a particle in space, किसके रिस्पेक्ट में? With respect to origin. ये बात याद रखनी है। अब मान लो हमारे पास एक पॉइंट है जिसका कोऑर्डिनेट x कॉमा वाई है और ये हमारी ओरिजिन है जीरो कॉमा जीरो, तो P पॉइंट का Position Vector क्या r बन जाएगा? क्या r को आप सीधा वेक्टर फॉर्म में अब एक्सप्रेस कर सकते हो x i cap plus y j cap. Clear है? इधर x चले y चले, x i cap plus y j cap. मैं आपसे कहूं भाई इसका मैग्नीट्यूड कितना है, ओरिजिन से कितना दूर है, मुझे मैग्नीट्यूड चाहिए, तो मैं मॉड आर निकाल सकता हूं। अंडर रूट क्या होता है बताओ? आई वाले का स्क्वायर और जे वाले का स्क्वायर, मतलब x square plus y square. चलो भाई मॉड आर भी निकाल लिया और आर वेक्टर भी समझ गए। अब मान लो कोई आपसे कहता है कि आप किस डायरेक्शन में हो, आप ओरिजिन से किस डायरेक्शन में हो, तो बच्चों डायरेक्शन कैसे बताएंगे? यूनिट वेक्टर से बताएंगे। इसी डायरेक्शन का एक यूनिट वेक्टर ले लेंगे आर कैप. बच्चों आर कैप की वैल्यू यहां से क्या हो जाएगी? Vector r upon mod r. Vector r क्या है? X i cap plus y j cap. Mod r क्या हो जाएगा? Under root x square plus y square. ये क्या मिल गया आपको? डायरेक्शन मिल गया। ये क्या मिल गया? मैग्नीट्यूड, और ये पूरा पूरा वेक्टर मिल गया।
क्लियर है? ये क्या बता रहा है, डायरेक्शन क्या है P का ओरिजिन के रिस्पेक्ट में। ये क्या बता रहा है, एग्जैक्टली कितनी दूर हो ओरिजिन से, और ये पूरा उसका वेक्टर फॉर्म है। नोट करना हो नोट करें, यही होता है भाई Position Vector. अगर किसी पार्टिकल P का कोऑर्डिनेट x कॉमा y है तो उसका Position Vector हो जाएगा x i cap plus y j cap. Simple. Pause करके नोट करना हो नोट करें, 1 2 3 4 5, नोट कर लिया। आगे बढ़ते हैं। Find R A, R B, R C, R D. Position vector निकालना है किसका, पॉइंट ए का, पॉइंट बी का, पॉइंट सी का, पॉइंट डी का। निकाला जाए, जल्दी जल्दी किया जाए इसको। पॉइंट ए का position vector with respect to origin, बच्चों ये हो जाएगा R A vector. R A vector को आप सीधा सीधा क्या लिख सकते हो, पॉइंट ए के कोऑर्डिनेट देख लो, एक्स में कितना है two, two i cap, Y में कितना है two, two j cap. Clear. इसी तरह से आप आर बी निकाल सकते हो, आर सी निकाल सकते हो, आर डी भी निकाल सकते हो। चलो आर बी क्या हो जाएगा बच्चों, ये वाला वेक्टर हो जाएगा R B vector. R C क्या हो जाएगा, ये वाला वेक्टर हो जाएगा R C vector. R D क्या हो जाएगा, ये वेक्टर हो जाएगा आर डी वेक्टर। ये सब क्या है, Position Vector है। What is this? This is position vector of A with respect to origin. संभल संभल के कदम रखना। आर बी क्या हो जाएगा, एक्स में कितना है माइनस टू आई कैप, वाई में कितना है two j cap. Simple, X वाले में आई कैप लगाओ, वाई वाले में जे लगाओ, और यहीं पे जेड होता तो उसमें के लगा देते हैं, अभी सीखेंगे वो भी। आर सी कितना हो जाएगा, minus two i cap minus two j cap. R D कितना हो जाएगा, two i cap minus two j cap. फिर हमसे क्या पूछा है, also find R A cap, R B cap, R C cap, R D cap, यानी इन सब वेक्टर का डायरेक्शन, मतलब कि यूनिट वेक्टर निकालना है। आओ भाई करते हैं ये काम भी। आर ए कैप बच्चों, आर ए कैप क्या हो जाएगा, R A vector upon mod of R A. इधर से आर बी कैप क्या हो जाएगा, R B vector upon mod of R B. R C cap क्या हो जाएगा, R C vector upon mod of R C. And R D cap क्या हो जाएगा, R D vector upon mod of R D. जल्दी जल्दी निकाल दो, हलवा सवाल है। आर ए वेक्टर कितना है, two i plus two j cap cap upon mod R A कितना हो जाएगा, अंडर रूट आई वाले का स्क्वायर टू का स्क्वायर फोर, जे वाले का स्क्वायर टू का square four, two square plus two square, four और four eight, two i cap plus two j cap, दो स्क्वायर दो स्क्वायर कितना आ गया, रूट एट। ये हो गया यूनिट वेक्टर अलोंग ए, ए का डायरेक्शन ओरिजिन के रिस्पेक्ट में।
आर बी कैप निकालना है भाई, तो आर बी वेक्टर रख दो minus two i cap plus two j cap upon under root minus two का स्क्वायर टू का स्क्वायर, माइनस का करो या सिंपल स्क्वायर, फोर और फोर फिर से कितना आएगा, आठ ही आ जाएगा। आर सी कैप क्या हो जाएगा, minus two i cap minus, किसी को ये सब बोरिंग लग रहा है तो आगे बढ़े, बढ़िया सवाल मिलेंगे, एकदम टेंशन नहीं। अंडर रूट नीचे इसका स्क्वायर इसका स्क्वायर, ये भी आठ आ जाएगा। R D vector two i cap minus two j cap, नीचे अंडर रूट इसका स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर, ये भी हो गया रूट ए। तो ये आपको Position Vector निकालने की थोड़ी सी प्रैक्टिस करा दी हमने, सिंपल। क्लियर है ये? आगे बढ़े, पॉज करके नोट करना, नोट करें। वन टू थ्री फोर फाइव, चलो भाई ये तो क्लियर हो गया आपको। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया। The coordinate of a point is one comma one, find its Position Vector R. बड़ा आसान है, i cap plus j cap. फिर क्या पूछा है, angle made by R with x axis. थोड़ा बनाना पड़ेगा अब लग रहा है, और बनाते हैं, तीसरा पॉइंट भी है वो भी देखेंगे, और बनाते हैं इसको, थोड़ा सा इसको बना लेते हैं। ये x हो गया, ये y हो गया। Coordinate of a point is one comma one, x में वन वाई में वन, तो यहां मान लेते हैं पॉइंट है वन कॉमा वन, है ना। पॉइंट का कुछ नाम दे देते हैं, नाम दे देते हैं, चलो इसका नाम P दे देते हैं। और बच्चों ये रहा ओरिजिन O। सबसे पहले इट्स Position Vector R, बच्चों ये होगा Position Vector R। R की वैल्यू आप तुरंत बता सकते हो क्या हो जाएगी, one into i cap plus one into j cap, i cap plus j cap हो गया आर वेक्टर। चलो भाई पहला पार्ट खत्म। दूसरा part, angle made by R with positive x axis, थोड़ा गलत प्रिंट हुआ है, angle made by R with positive x axis. बच्चों ये पॉजिटिव एक्स एक्सिस है, ये यहां से कितना एंगल बना रहा पॉजिटिव एक्स एक्सिस से, बहुत आसान है ये भी भाई, यहां से देखो बहुत ही आसान है। इधर कितना चले वन, और इधर भी कितना चले वन। आपको ये एंगल निकालना है, ये एंगल थीटा, यहां से tan थीटा की वैल्यू क्या हो जाएगी, परपेंडिकुलर अपॉन बेस वन बटे वन। बच्चों ये कब होता है, जब थीटा हो 45 डिग्री, वन बटे वन। तीसरा पॉइंट, तीसरा सवाल का पॉइंट थोड़ा अच्छा है, तीसरा part, the volume of a cone generated when the line segment representing R rotates about positive x-axis, one end fixed at origin. अब ये कह रहे हैं भाई एक कोन बनेगा, क्या बनेगा, एक cone. The volume of a cone generated when the line segment representing R rotates about positive x-axis, के अबाउट ये पूरी रोटेट करेगी, one end fixed at origin, ये एंड फिक्स रहेगा और ये पूरी ओरिजिन के अबाउट ऐसे रोटेट, ये देखो ऐसे है, ये पॉइंट फिक्स रहेगा, ये एंड फिक्स रहेगा, है ना, one end fixed at origin, ये ओरिजिन के अबाउट फिक्स्ड है और इसको रोटेट करेंगे अबाउट एक्स एक्सिस। देखो ये कोन बनकर सामने आ रहा है, इस कोन का वॉल्यूम पूछा है। आओ कोन बनाते हैं इसको घुमा घुमा कर। भाई इसको घुमाना है अबाउट पॉजिटिव एक्स एक्सिस और ये पॉइंट यहीं रुका रहेगा। तो भाई ये वेक्टर ऐसे घूमेगा, ऐसे घूमेगा, ऐसे घूमेगा, ऐसे, यानी कि यहां से ये जाएगा ऐसे नीचे और ये ऐसे ऊपर, और ये यहीं फिक्स्ड रहा ऐसे। इस कोन का हमें क्या चाहिए, वॉल्यूम चाहिए। कोन का वॉल्यूम, मेरी एक टीचर थी वॉल्यूम बोलती थी, वॉल्यूम। कोन का हमें क्या चाहिए, वॉल्यूम चाहिए। बच्चों कोन का वॉल्यूम सबको पता है क्या होता है, one by three pi r square h, जहां पे आर होता है रेडियस, एच होती है हाइट। आर यूनिट वेक्टर नहीं है, आ, मतलब Position Vector नहीं है, इसको कैपिटल आर लिख देता हूं, Position Vector नहीं है। One by pi r, one by three pi r square h, यही होता है। आर होता है रेडियस, एच होती है हाइट। बच्चों इसका रेडियस कितना होगा, मेरे ख्याल से यही इसका रेडियस है वन, और हाइट कितनी होगी, मेरे ख्याल से ये इसकी हाइट हो जाएगी, ये भी वन है। ध्यान से देखो, ये हो गया रेडियस, ये हो गई हाइट, ये हाइट, ये रेडियस। तो बच्चों इस कोन की हाइट कितनी है, वन यूनिट, मीटर्स वीटर्स तो कुछ दिया नहीं है। आर कितना है, वन यूनिट्स, है ना, कोई यूनिट तो दी नहीं है, मीटर सेंटीमीटर। ये हो गया रेडियस, ये हो गई हाइट। रख देंगे हम वॉल्यूम कैलकुलेट कर लेंगे, वॉल्यूम हो जाएगा one by three pi r की वैल्यू वन का स्क्वायर, एच की वैल्यू वन, तो पाई बटे थ्री यूनिट जो भी होगी उसका क्यूब, है ना। अब जो भी यूनिट हो, मीटर में दिया है मीटर क्यूब, सेंटीमीटर दिया है सेंटीमीटर क्यूब, वगैरह वगैरह। क्लियर है? एक एंड ओरिजिन पे फिक्स है और इसको रोटेट किया अबाउट पॉजिटिव एक्स एक्सिस ऐसे, तो एक कोन बनकर आया। यहां के अबाउट ये फिक्स था और ऐसे पूरा रोटेट किया। नोट करना हो नोट करें। I will count till five, one two three four. Sir सामने हाथ रख लो, कैसे नोट करेंगे। चलो वन टू थ्री फोर फाइव। चलो भाई आगे बढ़ते हैं, थोड़ा बहुत फील आ गया Position Vector का। अब हम आ गए Position Vector in three D, है ना, Position vector in three D, position vector in three D बड़ा सिंपल है भाई। ये P पॉइंट है, ये हमारा एक्स एक्सिस, ये हमारा वाई एक्सिस, ये हमारा जेड एक्सिस, ये रही ओरिजिन। भाई Position Vector क्या होगा इसका, यही होगा वेक्टर आर। पहले क्या लिख रहे थे, X I cap plus Y J cap, अब उसमें क्या जुड़ जाएगा, जेड के कैप। एक्स चले, वाई चले और जेड भी चले, एक्स चले, वाई चले और जेड भी चले, या आगे आ जाओ या पीछे आ जाओ, एक्स चले, वाई चले और जेड भी चले। अब भाई Position Vector को आप क्या बोल सकते हो, R vector is equals to X I cap plus Y J cap plus Z K cap. मैं पूछूं डिस्टेंस कितना है, मॉड आर पूछ रहा हूं, under root X square plus Y square plus Z square, ये हो गया मैग्नीट्यूड। मैं पूछूं इसका डायरेक्शन क्या है, डायरेक्शन क्या होगा? एक unit vector along R, R cap. अगर मैं इसका डायरेक्शन पूछूं तो आप आर कैप बता दोगे, vector R upon magnitude of R, X I cap plus Y J cap plus Z K cap divided by under root of, बोलो मॉड कैसे निकलेगा? आई के साथ का स्क्वायर, जे के साथ वाले का स्क्वायर, के के साथ वाले का, यानी x square plus Y square plus Z square. Simple है, टू डी में दो ही कोऑर्डिनेट थे, तो एक में आई कैप एक में जे कैप। थ्री डी में तीन कोऑर्डिनेट है, I cap J cap K cap. ये क्या मिल गया? मैग्नीट्यूड, कितना दूर है ठग्गू की दुकान से। ये क्या मिल गया? डायरेक्शन, कि ठग्गू की दुकान के आगे हैं या पीछे हैं। ठीक है, कानपुर में दुकान भी है, कानपुर में मेरा कॉलेज था, वहां पे दुकान है ठग्गू के लड्डू, और उनकी दुकान का जो टाइटल है उसमें लिखा हुआ है ऐसा कोई सगा नहीं जिसको हमने ठगा नहीं। और वहाँ पे अब बदनामी हो जाएगी उनकी। <laughs> चौदह रुपए का लड्डू था यार, कॉलेज में थे। बस का जो किराया होता था, जी स्क्वायर के पास में दुकान है, जो कानपुर के हैं वो समझ पाएंगे, जी स्क्वायर वहाँ पे एक मॉल है, जेड स्क्वायर बोलते थे हम लोग, तो इलाहाबाद से गए थे, वहाँ पे कुछ आए थे, वो जो होते हैं वो कूल कूल गाय होते हैं ना, वो जो कूल दूध, कूल दूध, तो कूल दूध लोग बोलते थे कि इसको जी स्क्वायर बोलते हैं, हमको तो जेड स्क्वायर लगता था। खैर एनीवेज, तो जेड स्क्वायर का किराया था हमारे कॉलेज से वहाँ तक सात रुपये में पहुँच जाते थे, और चौदह रुपये का लड्डू था भैया। तीन दोस्त थे, तीनों ने मिलकर खाया था एक लड्डू। अरे बड़े लाले पड़े रहते हैं कॉलेज में पैसे, क्या बताएं। तुम्हें लग रहा होगा चौदह रुपये कौन सी चीज़ है, जाओ कॉलेज तब समझ में आएगा। दस रुपये इकट्ठा हो जाते हैं, खुश हो जाते हैं, मैगी ले आते हैं सब। चलो भाई क्लियर है इतना, थ्री डी में भी क्लियर हो गया। आओ इसके भी सवाल हम लोग हिला देते हैं। वन, पॉज करके नोट करो, टू थ्री फोर फाइव, आ जाओ। अच्छा Displacement Vector आ गया, रुकना जरा। Displacement Vector पढ़ाने से पहले मैं तुमको एक बढ़िया लॉजिक देने जा रहा हूं, उसको आओ देखते हैं। रुक जाओ रुक जाओ, एक बढ़िया सी लॉजिक देखते हैं, है ना, एक बढ़िया सा हम एक कॉन्सेप्ट देख लेते हैं, एक तगड़ा कॉन्सेप्ट देखेंगे जिससे तुम्हारे आगे के सवाल बहुत स्पीड में होंगे। कॉन्सेप्ट क्या है सुनो। मान लो मैं तुमसे बोलूं कि यहां पे एक वेक्टर ए है और एक वेक्टर बी है, और कैसे जुड़े हैं? टेल से टेल जुड़े हैं। कैसे जुड़े हैं? टेल से टेल जुड़े हैं, जाड़े, हाँ, सही लिखा है क्या? जुड़े हैं, ठीक है, जो भी है, जुड़े हैं, टेल से टेल जुड़े हैं। अब अगर मैं आपसे पूछूं, ध्यान देना, मैं डायगोनल नहीं बनाऊंगा, अब अगर मैं आपसे पूछूं कि बच्चों ये वेक्टर कौन सा है, ये वेक्टर कौन सा है, मैं आपसे पूछूं टेल से टेल जोड़ने के बाद मैं इनका हेड से हेड जोड़ना चाहता हूं, तो ये वेक्टर कौन सा है?
बच्चों ये वेक्टर होगा बाद वाला माइनस इनिशियल वाला, बी माइनस ए। अरे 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 नहीं फील आया, रुक जाओ, आराम से आराम से। मैंने कहा ये वेक्टर क्या है, पहले दो वेक्टर कैसे, ये एक बढ़िया कॉन्सेप्ट दे रहे हैं, ये सीख लोगे खटाखट खटाखट सवाल हिला दोगे, बढ़िया बढ़िया। आज JEE एडवांस का भी एक सवाल है लेक्चर में। तो मैंने कहा एक वेक्टर ए है, एक वेक्टर बी है, बहुत बढ़िया। कैसे जुड़े हैं? टेल से टेल जुड़े हैं, बहुत बढ़िया। बीच से मैं यहां से आर निकालता, आप बोल देते भैया ये क्या है, सम ऑफ टू वेक्टर। रुको एक मिनट, मैंने कहा अगर इनको हेड से हेड, अगर मैं इनको हेड से हेड जोड़ता हुआ एक वेक्टर बनाऊं तो ये क्या होगा? तो मैं बता रहा हूं क्या होगा, final vector minus initial vector, B minus A. अब बात आई कैसे, सुनो। मान लेते हैं बच्चों ये वेक्टर are है, इसमें कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं, वेक्टर are. अब जरा ये ट्रायंगल ध्यान से देखो, वेक्टर ए ऐसे चले, वेक्टर आर ऐसे चले और वेक्टर बी चले अपोजिट डायरेक्शन में, है ना। If two vectors represent two sides of a triangle taken in same order या taken in same direction, if two vectors represent two sides of a triangle taken in same order या taken in same direction, then the resultant, ये resultant नहीं है इस बार <laughs> नाम दिया यार, then the resultant is given by the third side of the triangle taken in opposite order. थोड़ा कम फील हुआ सर, आराम से सुनो बच्चों। एक वेक्टर ए है, ये इसका हेड, इसके हेड से दूसरे की टेल ले जाके इसका हेड, तो एक वेक्टर ये हुआ, एक वेक्टर ये हुआ, दोनों जुड़ रहे हैं कि नहीं? If two vectors are represented by two sides of a triangle taken in same, थोड़ी देर के लिए भूल जाओ कि आर रिजल्टेंट होता है। If two vectors are represented by two sides of a triangle taken in same order, then the resultant is given by the third side of the triangle taken in opposite order. भाई अगर हम ट्रायंगल कंप्लीट करते ए आर बी ऐसे बनना चाहिए था ना, A R B in the same direction बनना चाहिए था, बट नहीं, बी कैसे बना है, इन दी अपोजिट डायरेक्शन, यानी बी क्या है, ए और आर का result. If two vectors are represented by two sides of a triangle taken in same order, then the resultant is given by the third side of the triangle taken in opposite order. ऐसे चलना चाहिए था, देखो ऐसे चले, ऐसे चले, ऐसे चलना था, पर अपोजिट ऑर्डर। कहने का मतलब वेक्टर ए और वेक्टर आर को यदि हम जोड़ें तो यहां पे वेक्टर बी आना चाहिए। हम्म, वेक्टर ए और वेक्टर आर को यदि हम जोड़ें, if two vectors are represented by two sides of a triangle taken in same order, then the resultant is given by the third side of the triangle taken in, by ये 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 ऐसे आना चाहिए था, इन दी अपोजिट ऑर्डर। यहां से साफ साफ देखो वेक्टर आर क्या बन गया, वेक्टर बी माइनस वेक्टर ए। तो यही तो मैं बोल रहा था कि अगर दो वेक्टर टेल से टेल जुड़े हैं और फिर आप उसको हेड से हेड भी जोड़ना चाहो, टेल से टेल जुड़े हैं, हेड से हेड जोड़ता हुआ एक वेक्टर बनाओ, तो वो वेक्टर क्या होगा, बाद वाला माइनस पहले वाला। नहीं आया सर, फील नहीं आया, एक और देखते हैं, फील आएगा भाई, कैसे नहीं आएगा, एक और देखते हैं, चलो इसी को फिर से बना लेते हैं।
ये मैंने बनाया वेक्टर ए, ये मैंने बनाया वेक्टर बी। दोनों वेक्टर कैसे जुड़े हैं? अभी भी टेल से टेल जुड़े हैं, टेल से टेल जुड़े हैं। मान लो मैं एक वेक्टर बनाऊं जो इनके हेड से हेड को जोड़े, इस बार ऐसे बना देते हैं। अब ये वेक्टर क्या हो जाएगा? बाद वाला माइनस पहले वाला, बी ए माइनस बी, बाद वाला माइनस पहले वाला। नहीं आया अभी भी, चलो थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं बच्चों ये वेक्टर आर है, थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं वेक्टर आर है। मैं तो सिंपल बता रहा हूं, टेल से टेल अगर वेक्टर जुड़, भाई ये फील ले लो, बढ़िया बढ़िया सवाल खट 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 हिलेंगे, वरना वही ट्रायंगल लॉ लगाते रह जाओगे, ये सब करते रह जाओगे। छोटी सी शॉर्ट ट्रिक बता रहा हूं मैं, छोटी सी शॉर्ट ट्रिक बता रहा हूं। मैंने कहा अगर टेल से टेल जुड़े हैं दो वेक्टर्स और आप उनके हेड से हेड जोड़ता हुआ एक वेक्टर बनाओ तो वो क्या होगा? बाद वाला माइनस पहले वाला, मतलब बाद वाला जिधर पहुंचे है ना, इधर से इधर गए ना, जहां पहुंचे माइनस पहले वाला। जरा देखो इसको भी, एक वेक्टर बी एक vector R, two vectors represented by two sides of a triangle taken in same order, then the resultant is given by the third side of the triangle taken in opposite order. भाई कैसे चले आप? बी चले ऐसे, आर चले ऐसे, अब आपको ऐसे चलना चाहिए था, तब ट्रायंगल कंप्लीट होता। Two vector represent two sides of a triangle taken in same order, ये देखो दो साइड्स ऑफ अ ट्रायंगल हैं taken in same order, then the resultant is given by the third side of the triangle taken in opposite order. मतलब मैं यहां लिख सकता हूं vector B plus vector R is equals to vector A। यहां से वेक्टर आर क्या बन गया? Vector A minus vector B। यही तो मैं बोल रहा था, बाद वाला माइनस पहले वाला। फील लो इसका। अब ये नहीं है कि एग्जाम में तुम ये सब लिखोगे बार बार, भाई जो तुम्हें कॉन्सेप्ट बताया वो तो तुम समझो। टेल से टेल जुड़ा, फिर हेड से हेड जोड़ता हुआ वेक्टर बनाएंगे तो बाद वाला माइनस पहले वाला। चलो अब खटाक से बता दो इसके लिए, थर्ड पॉइंट खटाक से बताएंगे सभी लोग। एक वेक्टर मान लो P है, एक वेक्टर मान लो Q है, मैं मान लो ऐसे एक वेक्टर बना दूं तो ये क्या होगा? क्या दोनों वेक्टर टेल से टेल जुड़े हैं? जी हाँ जुड़े हैं। क्या ये एक के हेड को दूसरे के हेड से जोड़ रहा है? जी हाँ। तो ये क्या हो जाएगा? बाद वाला माइनस पहले वाला, vector Q minus vector P। खत्म खत्म। जरा चौथा देखो, देखते जाओ भाई, बड़ा काम की चीज बता रहे हैं, ध्यान से, एकदम ध्यान से देखना। मान लो यहां पे पॉइंट P है, यहां पे पॉइंट Q है और ये है ओरिजिन O। ध्यान से, मैंने आपसे कहा कि एक है वेक्टर OP, एक है वेक्टर OQ।
किससे जुड़े हैं? टेल से टेल। एक है वेक्टर OP, एक है वेक्टर OQ। कैसे जुड़े हैं दोनों वेक्टर? टेल से टेल। ये हो गया OP, ये हो गया OQ। तो बच्चों ये वेक्टर कितना हो जाएगा? बाद वाला माइनस पहले वाला। भाई ये वेक्टर कितना बोला हमने? OQ vector. ये वेक्टर कितना बोला हमने? OP vector. भाई एक O से P जोड़ा OP vector, O से Q जोड़ा OQ vector. अब जब यहां से यहां आए तो बाद वाला माइनस पहले वाला, ये वेक्टर कितना हो जाएगा? OQ vector minus OP vector. बोलो फील आया कि नहीं अभी? अभी समझ, ये सर क्या किया आपने, सारा दही कर दिया। इतने मस्त समझ में आ रहा था, मस्त समझ में आ रहा था सर, बंटा धार कर दिया आपने ये बना के। पर मैं इसको बनाऊंगा क्योंकि भैया कॉन्सेप्ट सिखाना है, फिर से बनाएंगे भले ही। मैंने कहा मान लो हम ऐसे कोऑर्डिनेट्स बना लें, यहां पे एक पॉइंट P है, यहां पे एक पॉइंट Q है, यहां पे ओरिजिन है। ध्यान से सुनो, मैंने ओरिजिन से P को जोड़ा, इस वेक्टर को बोला OP vector, O से P को जोड़ा, और ओरिजिन से Q को जोड़ा, इस वेक्टर को मैंने बोला OQ vector, origin से Q को जोड़ा। अब मैं आपसे कहूं कि ये वेक्टर कितना है, तो ये दोनों वेक्टर कैसे जुड़े हैं? टेल से टेल जुड़े हैं। आप एक के हेड को दूसरे के हेड से जोड़ना चाह रहे हो तो ये वेक्टर कितना हो जाएगा? फाइनल वाला माइनस इनिशियल वाला, OQ vector minus OP vector. बोलो अभी फील आ गई बात की, अभी क्लियर हो रही है बात, अभी समझ में आ रहा है ये? यहां तक क्लियर हुआ? क्यू पी किससे जुड़े हैं? टेल से टेल, एक के हेड को दूसरे हेड जोड़ा, फाइनल माइनस इनिशियल। इसमें अभी भी गड़बड़ है सर, वो मजा नहीं आ रहा, संतुष्टि नहीं मिल रही। मैंने कहा एक पॉइंट P, एक पॉइंट Q और एक ओरिजिन। ओरिजिन से P को जोड़ा एक वेक्टर बना OP, origin से Q को जोड़ा एक वेक्टर बना OQ। अब OP और OQ दो वेक्टर हैं, OP और OQ दो वेक्टर, भाई नाम है, A B हो सकता है तो OP भी हो सकता है। OP और OQ दो वेक्टर हैं जो कि टेल से टेल जुड़े हैं। आपने एक के हेड को दूसरे के हेड से जोड़ना चाहा ये, तो ये वेक्टर कितना होगा? बाद वाला माइनस पहले वाला। तो ये कॉन्सेप्ट दिल में बैठा लो बढ़िया से। मैं पानी पी लेता हूं। वन टू थ्री फोर फाइव, इसको यूज करना है आगे, अब भूल जाओ इसको। <laughs> शॉर्ट ट्रिक, इसको सीख कर जेबा में रख के भूल जाओ, ठीक है, इसको सीख कर जेबा में रखो और आगे बढ़ो। चलो भाई, ठीक है, टेल से टेल जुड़े हैं, अगर हेड से हेड जोड़ोगे तो बाद वाला माइनस पहले वाला, ये क्या हो जाएगा? सीधा सीधा बी माइनस। टेल से टेल जुड़े हैं, अगर हेड से हेड जोड़ना चाहोगे तो ऐसे गए, बाद वाला माइनस पहले वाला।
टेल से टेल जुड़े हैं, हेड से हेड जोड़ना चाहा, बाद वाला माइनस, बाद वाला माइनस पहले वाला। टेल से टेल जुड़े हैं, हेड से हेड जोड़ना चाहा, बाद वाला माइनस पहले वाला। ये कॉन्सेप्ट रिलेटिव वेलोसिटी में बहुत हेल्प करेगा आपको। आगे बढ़े, let's go. Displacement vector, position vector समझ में आया? किसी पॉइंट की पोजीशन स्पेसिफाई करना with respect to origin. Point का coordinate x comma y, position vector x i cap plus y j cap. Point का coordinate x comma y comma z, position vector x i cap y j cap z j cap. Clear. Magnitude बताना है under root x square plus y square plus z square. उसका आपको डायरेक्शन बताना है, यूनिट वेक्टर निकाल लो, vector r upon mod r. अब आया Displacement Vector. बच्चों डिस्प्लेसमेंट क्या होता है? Shortest distance between initial and final position. Shortest distance between initial and final position. Displacement vector क्या होगा? एक ऐसा वेक्टर जो ज्वाइन करे इनिशियल पॉइंट को फाइनल पॉइंट से। Simple. Displacement vector is a vector joining initial position to final position. Initial position को फाइनल पोजीशन से जोड़ने वाले वेक्टर। सिंपल, एकदम सिंपल, कोई दिमाग पे लोड नहीं लेना। हाँ भाई, अब सीखते हैं इसको। मान लो फिर से कोऑर्डिनेट बन गया x और y, यहां पे फिर से अपनी ओरिजिन है, ये अपनी ओरिजिन है। अब भाई डिस्प्लेसमेंट होना है इनिशियल से फाइनल, तो दो पॉइंट होंगे। मान लो कोई चिड़ैया थी, वो चिड़ैया मान लो पहले ए पॉइंट पे थी, वो चिड़ैया उड़ उड़कर उड़ उड़कर बी पॉइंट पे पहुंच गई। डिस्प्लेसमेंट क्या है उसका? ए बी। क्या डिस्प्लेसमेंट है? A B. हमने कहा ओ से ए को ज्वाइन किया, ये मिला ए का position vector, let us call this R one vector. हमने ओ से बी को ज्वाइन किया, ये मिला बी का position vector, let us call this R two vector. अब अगर मैं आपसे पूछूं, अब अगर मैं आपसे, सर स्माइल क्यों कर रहे हो, क्योंकि पिछला कॉन्सेप्ट यूज होगा। अब अगर आपसे मैं पूछूं भाई डिस्प्लेसमेंट क्या है? Displacement vector is a vector joining initial position to final position. Initial position A, final position B, ये होगा Displacement Vector. Displacement Vector इस सवाल में, इस कहानी में, इस डायग्राम में Displacement Vector क्या हो जाएगा हमारा? ए बी वेक्टर हो जाएगा। क्या ए बी वेक्टर आप खटाक से मुझे बता सकते हो? दो Vectors हैं जो टेल से टेल जुड़े हैं, आप एक के हेड को दूसरे के हेड से जोड़ना चाह रहे हो, जल्दी से बता दो भाई ए बी वेक्टर क्या होगा? दो Vectors हैं जो टेल से टेल जुड़े हैं, ये वेक्टर कितना है आर वन, ये कितना है are to. आप एक के हेड को दूसरे के हेड से जोड़ना चाह रहे हो, क्या हो जाएगा? फाइनल माइनस इनिशियल, बाद वाला माइनस पहले वाला। अरे यही तो सिखाया था रे इतनी देर से मैंने तुमको।
टेल से टेल जुड़े थे ए और बी, हेड से हेड जोड़ा बी माइनस ए, टेल से टेल जुड़े थे ए और बी, हेड से हेड जोड़ा बाद वाला माइनस पहले वाला। ये देखो टेल से टेल जुड़े थे दो वेक्टर, ये वेक्टर क्या होगा, बाद वाला माइनस पहले वाला। यही लॉजिक तो यहां भी लगी, यही लॉजिक तो लगी भाई। ये एक पॉइंट ए एक पॉइंट बी, चिरैया थी, चिरैया ए पॉइंट पे थी, ए पॉइंट का Position Vector आर वन बन गया, बी पॉइंट का Position Vector आर टू बन गया। नहीं आ रहा, फील नहीं आ रहा, रुको एक मिनट फिर से। भैया हमारे पास एक चिरैया है, वो ए पॉइंट पर है, उड़ उड़ कर चिरैया बी पॉइंट पे पहुंच गई। मैंने कहा यहां पे ओरिजिन है, ओ से ए को जोड़ा, ए का Position Vector आर वन, ओ को बी से जोड़ा, बी का Position Vector आर टू। अब मैंने कहा भाई डिस्प्लेसमेंट क्या है, आपने कहा इनिशियल से final point, vector joining initial position to final position. तो भाई मैंने यहां पूछा इस डायग्राम में Displacement Vector, Displacement Vector इस डायग्राम के हिसाब से कौन सा है, आपने कहा ए बी वेक्टर। मैंने कहा क्या आप ए बी वेक्टर मुझे खटाक से बता सकते हो, आपने कहा हाँ सर, दो वेक्टर टेल से टेल जुड़े हैं, आपने एक के हेड को दूसरे के हेड से जोड़ा, बाद वाला माइनस पहले वाला, R two vector minus R one vector आ गया आपको। यही होता है Displacement Vector, बाद वाले का Position Vector माइनस पहले वाले का position vector, that is the displacement vector. It is so simple. इसको लिखने का बच्चों एक तरीका और फैल रखा है मार्केट में, वो क्या है जरा देखो। A B vector is equals to, बच्चों इस वेक्टर को ओ बी वेक्टर भी बोल सकते हैं और इसको ओ ए वेक्टर भी बोल सकते हैं। इस वेक्टर को हम क्या बोल सकते हैं, ओ बी वेक्टर, और इस वेक्टर को और हम क्या नाम दे सकते हैं, ओ ए वेक्टर। तो भाई Displacement Vector क्या हो जाएगा, ए से बी, बाद वाला माइनस पहले वाला, यानी O B vector minus O A vector. याह ये लॉजिक लग गई। ए बी क्या किया, ओ बी माइनस ओ ए। मान लो यहीं पे लिखा होता एपी वेक्टर, सीख लो ये चीज, एपी वेक्टर, जरा आराम से सोचो क्या लिख देते, OP vector minus O A vector, इसका Position Vector माइनस इसका, फाइनल वाले का Position Vector माइनस इनिशियल वाले का Position Vector. नहीं आया, आया कि नहीं आया भाई? मैंने कहा इसको मैं ओबी वेक्टर बोल दूं, ओ से बी जोड़ने को, इसको मैं ओ ए वेक्टर बोल दूं, ओ से ए जोड़, सवाल तो हिला ही देंगे, कॉन्सेप्ट का फील तो ले ले, ओ ए वेक्टर। मैंने कहा भाई दोनों की टेल से टेल जुड़ी है, आपने हेड से हेड जोड़ना चाहिए, यही तो डिस्प्लेसमेंट है, joining initial position to final position. इसका फील नहीं आता कई लोग को, रटा होता है सबको फाइनल माइनस इनिशियल, ये इनिशियल से फाइनल। बच्चों ये वेक्टर क्या होगा, बाद वाला माइनस पहले वाला, सिंपल।
बाद वाले का Position Vector, पहले वाले का पोजीशन। मैंने एपी पूछ लिया, आपने कहा ओपी माइनस ओ ए। मान लो मैं यहीं पे तुमसे पूछ लूं R S vector, R S vector क्या हो जाएगा? O S vector minus O R vector. मैं आपसे पूछ लूं यहां पे आर क्यू वेक्टर क्या हो जाएगा? O Q vector minus O R vector. ये याद रखना, मार्केट में ये ट्रेंड बहुत फैला हुआ है, रिलेटिव वेलोसिटी में काम आएगा, इंपॉर्टेंट है। खैर अभी इससे कुछ लेना देना नहीं, वापस आते हैं कहानी पे। तो हमने बोला ये ए बी वेक्टर क्या हो जाएगा? बाद वाला माइनस पहले वाला, R two vector minus R one vector. अब मान लो ए और बी के कोऑर्डिनेट्स हमें गिवन होते हैं, ठीक है। मान लो हमें गिवन है ए का कोऑर्डिनेट है x one comma y one और बी का कोऑर्डिनेट है x two comma y two. क्या आप आर वन और are to अब बता सकते हो? भाई आर वन क्या हो जाएगा बोलो? आर वेक्टर क्या होता है? X I cap plus y j cap. तो आर वन क्या हो जाएगा? X one i cap plus y one j cap. Similarly R two vector क्या हो जाएगा? X two i cap plus y two j cap. बड़ा सिंपल। अब इस वैल्यू को चलो यहां पर हम चिपका देते हैं, ये जो गिव हमको वैल्यूज मिली आर वन are to की, यहां चिपका देते हैं। R two minus R one, R two क्या है? X two i cap plus y two j cap minus R one क्या है? X one i cap plus y one j cap. बड़ा सिंपल है, बाद वाला माइनस पहले वाला। भाई आई में से आई माइनस होता है, जे में से जे, तो x2 में से x1 minus किया, आगे क्या लगा दिया? आई कैप, और y2 में से y1 minus किया और आगे क्या लगा दिया? जे कैप। बड़ा सिंपल था, आपको मिल गया वेक्टर ए बी। सिंपल। क्या करना है, अगर आपको Displacement Vector निकालना है तो बाद वाले का x minus पहले वाले का x आई कैप, बाद वाले का y minus पहले वाले का y j cap. बड़ा सिंपल। अरे भाई जो एक्चुअल क्वेश्चन होगा उसमें तो वैल्यूज होगी, यहाँ पे टू थ्री लिखा है, यहाँ पे वन टू लिखा है, तो ये माइनस ये आई कैप, ये माइनस ये जे कैप। अब मान लो हमसे मैग्नीट्यूड ऑफ Displacement पूछ लिया कि भाई इसकी वैल्यू कितनी है, ये मैग्नीट्यूड कितना है। बड़ा आसान है, ए बी वेक्टर का हमसे मैग्नीट्यूड पूछा। बच्चों मैग्नीट्यूड क्या होता है? अंडर रूट जो आई के साथ है उसका square, x two minus x one का स्क्वायर, जो जे के साथ है उसका square, y two minus y one का स्क्वायर। ये तो देखा हुआ लग रहा है डिस्टेंस फॉर्मूला क्लास टेंथ, हमारे साथ धोखा हुआ। इतनी आसान सी चीज ऐसे घुमा फिरा के बताए, डिस्टेंस फॉर्मूला है, दो पॉइंट्स हैं x one y one, x two y two, इनके बीच का distance x two minus x one का square plus y two minus y one का स्क्वायर अंडर रूट।
बच्चों आप जब आगे भी पढ़ाई करोगे क्लास ट्वेल्थ में, आप Vectors पढ़ोगे और थ्री डी पढ़ोगे, दोनों एकदम सिमिलर लगेंगे। थ्री डी में आपको मिलेगा यही डिस्टेंस फॉर्मूला, सेक्शन, ये क्या था डिस्टेंस फॉर्मूला ना क्लास टेंथ का, डिस्टेंस फॉर्मूला, सेक्शन फॉर्मूला, और सेम कहानी Vectors में मिलेगी। कौन सा ज्यादा आसान है सर? हम लोग को तो वही आसान लगता है थ्री डी वाला डिस्टेंस फॉर्मूला। टेंथ में आपने टू डी पढ़ा था ना, है ना, वही डिस्टेंस फॉर्मूला, सेक्शन फॉर्मूला। पर मैं आपको बताऊं एक्चुअल में वेक्टर ज्यादा यूजफुल होता है, इसीलिए इसको हम धीरे धीरे समझ रहे हैं। मिल गया। अब हमने कहा भाई हमको ये तो क्या मिल गया, मैग्नीट्यूड ऑफ डिस्प्लेसमेंट। मान लो हमको चाहिए डायरेक्शन ऑफ डिस्प्लेसमेंट, इसका डायरेक्शन। बच्चों इसका डायरेक्शन कैसे मिलेगा? एक unit vector in this direction, unit vector क्या हो जाएगा, ए बी कैप क्या हो जाएगा, vector A B upon mod A B. अब जो भी है उसको आप लिख लोगे, है ना, वेक्टर लिख लें। वेक्टर ए बी कितना है, x two minus x one into i cap plus y two minus y one into j cap divided by under root, इसका मैग्नीट्यूड कितना है, x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। बड़ा भयानक सा लग रहा है, पर यार जब क्वेश्चन आएगा वहां तो वैल्यूज होंगी ना, तो वैल्यूज रख देंगे two minus one, three minus four, जो भी है वैल्यूज रख देंगे, सिंपल सा दिखने लगेगा तब। देखो आपको Displacement Vector भी मिल गया, डिस्प्लेसमेंट का मैग्नीट्यूड भी मिल गया और डिस्प्लेसमेंट का डायरेक्शन भी मिल गया, इंफॉर्मेशन कंप्लीट हो गई। क्लियर है? ये था भाई इसका फील। ए बी वेक्टर क्या होगा, R two minus R, displacement A से चले बी को, सो बी का Position Vector माइनस ए का Position Vector. और इन शॉर्ट अगर करना है तो बड़ा सिंपल है, इसके एक्स में से इसका एक्स माइनस करो आई कैप, इसके वाई से इसका वाई माइनस करो और जे कैप, मैग्नीट्यूड निकाल सकते हैं और डायरेक्शन। क्लियर है? नोट करें, पॉज करके नोट करें। I will count till five, one two three four five. आगे बढ़ते हैं भाई, सवाल आ गया, बहुत बढ़िया सवाल। Which is independent of choice of origin? Origin से किसको फर्क नहीं पड़ता? Position Vector को, Displacement Vector को, दोनों को नहीं पड़ता, नन ऑफ द अबव, यानी दोनों को पड़ता है। चॉइस ऑफ ओरिजिन पे कौन डिपेंडेंट है? Position Vector, Displacement Vector, दोनों या दोनों नहीं? सोचो सोचो, किया जाए इसको। आ जाओ भाई, मान लो यहां पे मैं बना लेता हूं x, यहां पे बना लेता हूं y और यहां पे हमारी ओरिजिन। यहां मान लो a पॉइंट और कोई बंदा a से चलता चलता b पे पहुंचा, चिड़ैया थी, चिड़ैया a से उड़कर b पे पहुंची। भाई इसका Position Vector हो जाएगा r1 वेक्टर, इसका Position Vector हो गया r2 वेक्टर।
ठीक है, डिस्प्लेसमेंट क्या होगा? ए से बी, ये वाला वेक्टर। ठीक है, अब इन्होंने कहा which is independent of choice of origin. Origin अगर बदल दें तो किसको फर्क नहीं पड़ेगा। एक काम करते हैं, ओरिजिन बदल देते हैं, या आप मैथ्स में पढ़ोगे शिफ्टिंग ऑफ ओरिजिन। ये हमने नया अपना कोऑर्डिनेट सिस्टम ले लिया, कैपिटल एक्स कैपिटल वाई, और ओरिजिन को मैंने बोल दिया ओ डैश। अच्छा, अब सुनो, इस ओरिजिन के लिए ए के लिए Position Vector क्या होगा? मेरे ख्याल से तो ये होगा। क्या ये आर वन वेक्टर ही है? नहीं भाई, इसका मैग्नीट्यूड अलग है, मैंने इसको बोल दिया आर वन डैश। इस ओरिजिन के लिए बी के लिए Position Vector क्या होगा? ये क्या ये आर टू वेक्टर है? नहीं, ये अलग है, आर टू डैश। यानी Position Vector को फर्क पड़ता है चॉइस ऑफ ओरिजिन से। इस ओरिजिन के लिए Displacement Vector क्या होगा? वो तो ए बी ही होगा, displacement from A to B वो तो सेम रहा। यानी जो Displacement Vector है, यानी जो Displacement Vector है is independent, is independent, is independent of origin. इसको ओरिजिन से कोई फर्क नहीं पड़ रहा भाई। ये वाली ओरिजिन ली, Displacement Vector ये रहा, ये ओरिजिन ली तब भी Displacement Vector की वैल्यू तो सेम रही, यही वेक्टर तो है, मैग्नीट्यूड भी सेम, डायरेक्शन भी सेम। हाँ, Position Vector को फर्क पड़ रहा है। इस ओरिजिन के लिए Position Vector आर वन, इसके लिए are to, इसके लिए आर वन डैश, इसके लिए are to dash, एकदम अलग हो गया। आर वन और आर वन डैश डिफरेंट है। यानी जो Position Vector है, यानी जो Position Vector है वो डिपेंड करता है on origin, choice of origin पे डिपेंड करता है। बड़ी सिंपल सी बात है। मान लो यहां हम खड़े हैं, यहां बबीता खड़ी है, वाह क्या सीन है, ठीक है। मान लो ये सामने वाली वॉल से हमने सामने वाले वॉल के मिड पॉइंट को ओरिजिन मान लिया, वहां से मेरा डिस्टेंस मान लो तीन मीटर, बबीता का डिस्टेंस चार मीटर, मेरे और बबीता के बीच में डिस्टेंस मान लो वन मीटर है, ठीक है। ये हमारा डिस्प्लेसमेंट हो गया। मान लो मैं ओरिजिन बदल दूं, ओरिजिन में ये वाली वॉल कर लूं जो कि पास में है हमारे, इससे मेरा डिस्टेंस दो मीटर, बबीता का डिस्टेंस डेढ़ मीटर, या बबीता का डिस्टेंस जो भी कह लो तीन मीटर, एक मीटर, और हमारे बीच का डिस्टेंस क्या बदला? नहीं, वो कितना रहा? एक मीटर। यानी Displacement Vector को चॉइस ऑफ ओरिजिन से फर्क नहीं पड़ा, पर Position Vector को चॉइस ऑफ ओरिजिन से फर्क पड़ा। वहां से मैं दूर था, यहां से मैं पास हो गया, पर हमारे बीच का जो रिलेटिव डिस्टेंस है उसको फर्क नहीं पड़ा। So displacement vector is independent of origin, but position vector depends on origin. Note कर लें, वन पॉज करके टू थ्री फोर फाइव, आगे बढ़ते हैं भाई।
नेक्स्ट सवाल आ गया, इसको एक बार फील से करेंगे कॉन्सेप्ट के साथ और दूसरी बात फॉर्मूले से उड़ा देंगे सीधा, ठीक है। फॉर्मूला क्या है हमारे पास भाई? फॉर्मूला हमारे पास ये तैयार है सीधा, डिस्प्लेसमेंट निकालने का फॉर्मूला ये है हमारे पास और फील हमारे पास पूरी ये है। आ जाओ भाई, दोनों तरह से करते हैं इसको। A particle moves from minus one comma two to two comma three. मैं स्लो चलूंगा, दोनों तरह से बताऊंगा। Find the displacement vector. तो पहले इसको फील के साथ करते हैं, इसको कॉन्सेप्ट के साथ करते हैं। आ जाओ, आ जाओ भाई, माइनस वन कॉमा टू से टू कॉमा थ्री। आ जाओ भाई, हम लोग पूरा कोऑर्डिनेट सिस्टम बनाते हैं। ये हमारी एक्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस। पहले कहाँ पे है? Minus one comma two, minus one comma two कहीं यहाँ पे है। Let this be point A, coordinate हो गया माइनस वन कॉमा टू। बाद में वो कहाँ चला गया? टू कॉमा थ्री पे, टू कॉमा थ्री कहीं यहाँ पे हो गया point B, two comma three. ये हो गई हमारी ओरिजिन। ये पहला Position Vector आर वन, ये दूसरा Position Vector आर टू। क्या हम आर वन और are to निकाल सकते हैं यहां से बहुत आसानी से? आर वन वेक्टर कितना हो जाएगा बच्चों? Minus one i cap plus two j cap. ये हमारा आर वन, ये R two. R two vector कितना हो जाएगा हमारा? Two i cap plus three j cap हो जाएगा, two i cap plus three j cap. हमें क्या निकालना है भाई? हमें निकालना है Displacement Vector. पार्टिकल यहां से यहां गया तो ये होगा Displacement Vector, यानी A B. What is displacement vector over here? Displacement vector is A B vector, A से बी। बच्चों ए बी वेक्टर क्या हो जाएगा हमारा? ए बी। ये दो Vectors कैसे जुड़े हैं? ये आर वन और are to कैसे जुड़े हैं? टेल से टेल जुड़े हुए हैं। आप एक के हेड से दूसरे के हेड पे जा रहे हो, एक के हेड से दूसरे के हेड पे जा रहे हो, बाद वाला माइनस पहले वाला, R two vector minus R one vector. R two vector की वैल्यू कितनी है? Two i cap plus three j cap. R one vector कितना है? Minus i cap plus two j cap. I में से आई माइनस होगा, टू माइनस माइनस हो गया प्लस, यानी थ्री आई कैप, ठीक है, three j cap minus two j cap कितना हो गया? प्लस जे कैप। तो आंसर आएगा three i cap plus j cap. भाई आई में से आई माइनस किए, two i minus minus plus three i cap, three j minus two j plus j cap. तो ये तो हो गया फील कॉन्सेप्ट के साथ पूरा, बाद वाला माइनस पहले वाला। अब यार एग्जाम में ऐसा थोड़ी ना करना है, एग्जाम में तो हम सीधा फॉर्मूला लगा देंगे भाई।
सीधा फॉर्मूला लगा देंगे। हमको Position Vector, सॉरी हमको Displacement Vector ए बी निकालना है, कौन सा फॉर्मूला लगा देंगे हम, x two minus x one into i cap plus y two minus y one into j cap. Simple, बाद वाले x में से पहले वाला x माइनस करो उसमें आई कैप लगाओ, बाद वाले के y से पहले वाला y माइनस करो उसमें j cap. Two minus minus one है ना, देखो टू और ये कितना है माइनस वन है, एक्स वन कितना है minus one, two minus minus one कितना हो गया three i cap, three minus two है ना, y two minus y one, three minus two कितना हो गया वन इंटू जे कैप। खेल खत्म। तो आगे से हम जितने भी सवाल करेंगे इसी फॉर्मूले से उड़ा देंगे। अभी मैंने आपको फील देने के लिए पूरा बनाया कोऑर्डिनेट सिस्टम कि कैसे आर वन कैसे are to, A B कैसे निकलता है, बाद वाला माइनस पहले वाला। इसका फील लेना जरूरी है क्योंकि आगे आपकी सारी फिजिक्स में ये चीज आपको दिखेगी। Position Vector, Displacement Vector, ये आपको आगे हर जगह दिखना है। और ट्वेल्थ में बच्चे मैंने देखा ये कॉन्सेप्ट नहीं जानते हैं, हाँ ये सबको पता होता है, बाद वाला माइनस पहले वाला आई कैप, बाद वाला माइनस पहले वाला जे कैप। तो आगे सारे सवाल हम भी ऐसे ही उड़ाएंगे, बट ये फील मैं आपको आज देना चाहता था। नोट करें, वन टू थ्री फोर फाइव। अब चलते हैं सवालों की तरफ। हाँ भाई सवाल आ गया। A particle whose speed is 50 meter per second moves along the line from A to B। एक पार्टिकल है जिसकी स्पीड 50 है, वो चल रहा है along the line from A to B। अच्छा उस लाइन को बना लेते हैं, यहां पे रहा A टू कॉमा वन, कहां चला A से B पे चला नाइन कॉमा ट्वेंटी फाइव। अब कोऑर्डिनेट सिस्टम सिस्टम कुछ नहीं बना रहे, सिंपल ऐसे चला A से B की तरफ। स्पीड कितनी है 50 मीटर पर सेकेंड। अच्छा, find its velocity vector, velocity का वेक्टर निकालना है इन द फॉर्म ऑफ, भाई फॉर्म तो यही होगा, वेक्टर है तो इसी फॉर्म में होगी। हमें वेलोसिटी का वेक्टर चाहिए बच्चों, वेलोसिटी वेक्टर क्या होगा, magnitude of velocity into direction of velocity. ये तो लिखना आता होगा आपको। कोई भी वेक्टर क्या होता है, मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन। मैग्नीट्यूड ऐसे मिलता है, डायरेक्शन यूनिट वेक्टर से मिलता है। तो vector v is equals to mod v into v क्या, मॉड v क्या है इसका मैग्नीट्यूड, भाई मैग्नीट्यूड कितना है 50 मीटर पर सेकंड, स्पीड क्या है 50 मीटर पर सेकंड, तो v is equals to 50 metre per second into v cap. अब v cap क्या है, एक यूनिट वेक्टर, इसके मोशन के along, along its direction of motion, भाई यही तो है। V cap क्या है, वेलोसिटी का डायरेक्शन। वेलोसिटी का डायरेक्शन वही होगा जिस डायरेक्शन में वो मूव कर रहा है, यानी इस डायरेक्शन का एक यूनिट वेक्टर मिल जाए वही वेलोसिटी का यूनिट वेक्टर है। V cap क्या है, वो वेक्टर जिस डायरेक्शन में ये चल रहा है उसका यूनिट वेक्टर। V cap क्या है, एक यूनिट वेक्टर इसके मोशन के अलोंग, भाई ये इसका मोशन है, इसके अलोंग यूनिट वेक्टर मिल जाए।
ये क्या है बच्चों, इसका डिस्प्लेसमेंट है, आप कह सकते हो इसका डिस्प्लेसमेंट डी है। बच्चों डिस्प्लेसमेंट कितना हो जाएगा, चल दो जल्दी से बता दो डिस्प्लेसमेंट कितना हो जाएगा। x2 two minus x one into displacement है ना, ये ए से बी चला, x2 minus x one into i cap, nine minus two into i cap plus y two minus y one, twenty five minus one into j cap. Displacement कितना हो गया, seven i cap plus twenty four j cap. बहुत बढ़िया। अब मैंने कहा जो इस डायरेक्शन का यूनिट वेक्टर होगा, इस डायरेक्शन का यूनिट वेक्टर यानी कि डी कैप, वही तो ये वी कैप भी है भाई। जिस तरफ डिस्प्लेसमेंट होगा उसी तरफ तो बॉडी मूव करेगी, वही तो वेलोसिटी का डायरेक्शन है। यानी अगर आपको वी कैप निकालना है तो आप डी कैप निकाल लो। नहीं समझे? अरे इधर ही तो फ्लाई कर रहा है, इधर ही तो चल रहा है, पार्टिकल है, इधर ही तो जा रहा है, बर्ड होती तो फ्लाई करती है ना, <laughs> इधर ही तो जा रहा है, तो इसी डायरेक्शन का तो यूनिट वेक्टर चाहिए। इस डायरेक्शन का यूनिट वेक्टर हम डी कैप निकाल सकते हैं, बड़ा आसान है। D cap is equals to vector D upon mod D. भाई जिधर डिस्प्लेसमेंट होगा उधर ही तो वेलोसिटी होगी। Velocity is in direction of displacement. हमेशा नहीं होता ऐसा, अभी काइनेमेटिक्स पढ़ोगे बहुत कहानियां होंगी, बट यहां तो सिंपल सी बात है, यहां तो हो रहा है, इधर चल रहा है, जिस तरफ इसका डिस्प्लेसमेंट, जो उसका डायरेक्शन, वही वेलोसिटी का डायरेक्शन। भाई इस डायरेक्शन के यूनिट वेक्टर को डी कैप भी बोल सकते हैं, इस डायरेक्शन के यूनिट वेक्टर को वी कैप भी बोल सकते हैं, वेलोसिटी भी तो इधर ही है। अच्छा, डी कैप क्या हो जाएगा, vector D upon mod D, seven i cap plus twenty four j cap upon under root mod D क्या हो जाएगा, आई के साथ जो लिखा है उसका स्क्वायर, जे के साथ जो लिखा है उसका square, seven square plus twenty four square, Pythagorean triplet, seven twenty four और पच्चीस, सात चौबीस पच्चीस है ना, ये सात ये चौबीस, तो ये होता है पच्चीस। तो सेवन स्क्वायर प्लस ट्वेंटी फोर का स्क्वायर will become twenty five का स्क्वायर, अंडर रूट लगा है तो बाहर आएगा twenty five, seven i plus twenty four j upon twenty five, by seven square twenty four square क्या बन जाएगा, ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर, अंडर रूट लगा था, मिल गया। अब जो यूनिट वेक्टर इसके लिए है वही वेलोसिटी के लिए होगा, वेलोसिटी का भी सेम डायरेक्शन है, तो वी कैप की जगह आप डी कैप चिपका सकते हो, fifty into seven i cap plus twenty four j cap divided by twenty five, twenty five two ज़ा fifty, v is equals to two seven i cap plus twenty four j cap, मिल गया वेलोसिटी वेक्टर। देखो मैच कर रहा है, सेवन आई कैप नहीं, two into seven i cap plus twenty four j cap metre per second. Of course velocity है तो किसमें आएगी, metre per second, fifty metre per second ये मिलता है। ये वाली बात फील हुई, जिधर डिस्प्लेसमेंट होगा उधर ही तो वेलोसिटी होगी, तो अगर डिस्प्लेसमेंट के डायरेक्शन का यूनिट वेक्टर ले लें तो वही तो वेलोसिटी के लिए यूनिट वेक्टर बन जाएगा।
बहुत बढ़िया, नोट करें, वन टू थ्री फोर फाइव। चलो अब जैसे हमने टू डी के लिए Displacement Vector पढ़ा, वैसे ही थ्री डी के लिए पढ़ लेते हैं Displacement Vector. इसके बाद सवाल ले लेंगे बढ़िया बढ़िया, जिसके लिए आप इस लेक्चर में वेट कर रहे हो, Displacement Vector. अच्छा, हम थ्री डी में आ गए, एक्स वाई जेड, एक पॉइंट ए एक पॉइंट बी, ये इनिशियल ये फाइनल, ये रही ओरिजिन। इससे ए को ज्वाइन किया, ये पहला Position Vector आर वन, इससे बी को ज्वाइन किया, दूसरा Position Vector आर टू बन गया, ठीक है। अच्छा, डिस्प्लेसमेंट क्या होगा, ए से बी, ये रहा डिस्प्लेसमेंट। अगर मैं आपसे पूछूं ए बी की वैल्यू कितनी है, आप तुरंत बता दोगे। दो वेक्टर टेल से टेल जुड़े हैं, एक के हेड से दूसरे के हेड पे गए, बाद वाला माइनस पहले वाला, R two vector minus R one vector. बच्चों आर टू वेक्टर क्या हो जाएगा, मेरे ख्याल से तो x two i cap plus y two j cap plus z two k cap हो जाएगा। आर वन वेक्टर क्या हो जाएगा, x one i cap plus y one j cap plus z one k cap होगा। भाई ये वेक्टर Position Vector कितना होगा, x i cap y j cap z k cap, और ये भी x i cap y j cap z k cap. यहां से बच्चों आई में से आई वाला घटाएंगे, x two minus x one into i cap, y में से y, y two minus y one into j cap, z में से z, z two minus z one into k cap. ये मिल गया हमको ए बी वेक्टर, जो कि है Displacement Vector. अब मान लो कहता है हमें डिस्प्लेसमेंट का मैग्नीट्यूड चाहिए, बड़ा आसान है, ये सब तो हम सीख चुके हैं। ए बी वेक्टर का मैग्नीट्यूड अंडर रूट जो आई के साथ लिखा है उसका स्क्वायर, जो जे के साथ लिखा है उसका स्क्वायर, जो के के साथ लिखा है उसका स्क्वायर। बच्चों this is the distance between two points A and B having coordinate so and so. ये डिस्टेंस फॉर्मूला है थ्री डी में, तुमने टू डी का पढ़ा था टेंथ में, सिर्फ यहां तक, ये थ्री डी में आ गया, मैग्नीट्यूड भी मिल गया। एक्चुअल में तो वैल्यूज होंगी ना, यहाँ पे कुछ वैल्यू होंगी एक दो तीन, वहां पे तीन चार पांच, ऐसे कुछ वैल्यू होंगी। तो एक्चुअल में तो ये माइनस होके थ्री माइनस वन टू का स्क्वायर, तो यहाँ पे तो वैल्यूज होंगी। अभी खतरनाक लग रहा है देखने में। मैग्नीट्यूड मिल गया, और क्या पूछ सकता है, डिस्प्लेसमेंट का डायरेक्शन क्या है। डायरेक्शन मिलता है बच्चों यूनिट वेक्टर से, ए बी कैप क्या हो जाएगा, vector A B upon mod A B. खतरनाक सा बनेगा, लिख लेना आप, ठीक है, कोई मतलब नहीं है। एक्चुअल जब वैल्यूज आएंगी तब हम लोग इजीली टैकल कर लेंगे। अभी क्या लिखोगे, ये पूरा वेक्टर डिवाइडेड बाई ये, अरे भाई लिख सकते हैं कि नहीं। हाँ। एक्चुअल में तो वैल्यूज होंगी three i cap, two j cap, four k cap, बढ़िया सॉल्व हो जाएगा। नोट करें, वन टू थ्री फोर फाइव, आगे बढ़ते हैं भाई।
सवाल आ गया। On a horizontal flat ground, एक हॉरिजॉन्टल फ्लैट ग्राउंड है, a person is standing at a point A, A पे खड़ा है बंदा। At this point he installs a 5 metre long pole, यहां पे इसने 5 मीटर लंबा एक पोल गाड़ दिया, ठक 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 एक पोल गाड़ दिया 5 metre. Now he moves 5 metre towards east, east में चला 5 metre, then 2 metre towards north. अच्छा थोड़ा ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ समझ लेते हैं, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ। आपको ट्राई करना है ट्राई करो, वरना मैं बनाऊं इसको, पॉज करके ट्राई करना ट्राई करो, बनाया जाए। आ जाओ, एक फ्लैट ग्राउंड बना लेते हैं पहले, आ जाओ। ये हमने एक फ्लैट ग्राउंड बना लिया। A person is standing at a point A, point A पे बंदा खड़ा है। At this point he installs a 5 metre long pole. बच्चों हॉरिजॉन्टल ग्राउंड ऐसा है इस तरह से, और ए पे उसने एक 5 मीटर लंबा पोल गाड़ दिया, ये गाड़ दिया उसने 5 मीटर लंबा पोल। फिर क्या किया, now he moves 5 metre towards east. बच्चों ईस्ट इधर है, कितना चला, 5 मीटर टुवर्ड्स ईस्ट चला। And then 2 metre towards north. बच्चों इधर से नॉर्थ कहाँ होगा, ऐसे। क्यों भाई, इसको जरा लेटा दो इस पे, इसको उठा के इस पे लेटा दो भाई, ये हॉरिजॉन्टल है, ये अपना हॉरिजॉन्टल है, ठीक है। इसको उठाकर इसके ऊपर ऐसे लेटा दो, ये ईस्ट बना, इसको ऐसे लेटाओ, ये ईस्ट बना तो बच्चों ये नॉर्थ, देखो ये हॉरिजॉन्टल है, ये ए ये पूरा, इसको उठा के ऐसे लेटाओ। अगर ईस्ट इधर मान रहे हो, देखो ईस्ट इधर माना कि नहीं, इसको ऐसे लेटाओ इसके ऊपर, ए इसको उठा के ऐसे लेटा दिया। अगर ये ईस्ट है तो ये नॉर्थ होगा। कितना चला, then 2 metre towards north, यानी अंदर की तरफ चले 2 मीटर टुवर्ड्स नॉर्थ। फिर क्या पहुंचे, and reaches at point B, बहुत बढ़िया। There he installs another 3 metre long vertical pole. शादी का मंडप वंडप सजा रहे हैं, कुछ तो चल रहा है। ये 3 मीटर लंबा पोल यहां पे भी इन्होंने बना दिया, ठीक है भाई। अब क्या करेंगे, ये शादी कराएंगे। There he installs another 3 metre long vertical pole. अब बर्ड, अच्छा चिड़िया के लिए खेल कर रहे थे इतना, तो चिड़िया ऐसे ही उड़ जाएगी। A bird flies from the top of the first pole to the top of the second pole. एक चिड़िया यहां से यहां उड़ी। Find the magnitude of the displacement of bird. एक चिड़ैया थी, एक चिड़ैया थी, यहां से यहां उड़ी, ए ऐसे, from the top of first pole to the top of second pole, है ना। मान लेते हैं भाई इसका पॉइंट को P बोल देते हैं, इस पॉइंट को Q बोल देते हैं। P से Q चिड़िया उड़ी, ठीक है। अब हमें यही Displacement Vector PQ मिल जाए तो काम बन जाएगा, फिर उसका मैग्नीट्यूड निकाल देंगे, मैग्नीट्यूड ऑफ डिस्प्लेसमेंट। अच्छा, अब PQ कैसे मिलेगा भाई, हमें PQ के कोऑर्डिनेट्स लिखने पड़ेंगे। कोऑर्डिनेट्स कैसे लिखें, हमें थोड़ी एक्सिस एक्सिस बनानी पड़ेगी। आ जाओ बच्चों, हम यहाँ पे अपना जो कोऑर्डिनेट्स है चूज करते हैं, कैसे एक्सिस बनाएंगे थोड़ा सोच लेते हैं कि इस तरफ को x मान लेंगे एज यूजुअल, ऊपर को y मान लेंगे और बाहर को z मान लेंगे। जरा ध्यान से देखो, ये हॉरिजॉन्टल है, ये हॉरिजॉन्टल है। हमने कहा इस तरफ को एक्स माना है, देखो इस तरफ को जेड माना है, है ना। ये हमारा एक्स है, ये हॉरिजॉन्टल है, ये क्या हुआ, ये हॉरिजॉन्टल है। हमने इस तरफ को एक्स माना, इस तरफ को जेड माना और इसको वाई माना, ऊपर को वाई। अच्छा, अब बच्चों हमें ओरिजिन भी चूज करनी पड़ेगी। हमने कहा ओरिजिन पॉइंट ए पे मान लेते हैं, आप कहीं भी मान सकते हो, आप बी पे मान सकते हो, आप ओरिजिन यहां मान सकते हो, हम ए पे ओरिजिन मान रहे हैं, है ना, इसके कोऑर्डिनेट कम हो जाएंगे। हमने ए पे ओरिजिन मान ली, ठीक है, ए पे ओरिजिन। ये हो गया हमारा एक्स एक्सिस, ऊपर की तरफ हमने मानी वाई एक्सिस और बाहर की तरफ हमने मानी जेड एक्सिस। ये एक्स एक्सिस, ऊपर की तरफ वाई, और देखो ये प्लेन है, एक्स जेड इसी प्लेन में है, एक्स जेड इसी प्लेन में है, वाई इसके ऊपर है, ठीक है। कोऑर्डिनेट लिखते हैं, सबसे पहले P पॉइंट का आ जाओ, P पॉइंट का कोऑर्डिनेट लिखते हैं। बच्चों P को देखो तो वो x में कितना मूव किया, कुछ मूव नहीं किया। Y में कितना मूव किया, पांच मीटर, और z में कितना मूव किया, z में कुछ भी नहीं मूव किया। अगर आप ध्यान से देखो तो आपको दिखेगा कि जो P पॉइंट है वो x में कितना है, जीरो पे है। भाई x में तो ना आगे बढ़े ना इधर आए, जीरो पे है। Z में भी ना आप आगे आए ना अंदर गए, जीरो है। सिर्फ y में ऊपर गए हैं पांच, तो P का कोऑर्डिनेट हो जाएगा जीरो कॉमा पांच कॉमा जीरो। X में कितना है जीरो, y में कितना है पांच, और z में कितना है, z में ना आगे आए ना अंदर घुसे, जीरो। X में जीरो, y में पांच, z में जीरो। Q पे आते हैं भाई, Q के लिए आप x में कितना आगे आए, पांच आगे आए, लिख लिया। Z, ये देखो Z है, ये ये Y नहीं है, Y तो ये है तीन मीटर ऊपर, Y ऊपर मानी हमने। Y में कितना है, थ्री है, चलो पांच कॉमा तीन, ये है ना Y, Y तो इस हमने ये हमारे पास है ना हॉरिजॉन्टल, ये हमने Y तो इधर माना ऊपर की तरफ थ्री मीटर लॉन्ग, तो X में पांच आगे आए, Y में तीन ऊपर, और ये क्या है Z, Z में किधर गए, पीछे। देखो Z ये आगे है और हम पीछे गए। बच्चों पीछे मतलब हम किधर गए, माइनस जेड की तरफ गए हैं। इधर आते तो प्लस जेड, ये देखो ये है हॉरिजॉन्टल, आप यहां से कैसे चले, आप यहां ये हॉरिजॉन्टल है, आप पांच इधर चले और फिर टू अंदर को घुस गए, ये क्या थी Z, x Z, x में चले पांच, फिर जेड के अपोजिट माइनस जेड में चले टू, तो बच्चों कितना हो गया माइनस टू। कोऑर्डिनेट मिल गए, खेल खत्म हो गया भाई। बर्ड का डिस्प्लेसमेंट क्या है, पी क्यू। क्या आप पी क्यू वेक्टर लिख सकते हो? एक्स वाले में से एक्स वाला माइनस करो, आई कैप लगाओ, five minus zero I cap. Y में से वाई वाला माइनस करो, three minus five कितना हो गया, minus two J cap. Z में से जेड वाला माइनस करो, के कैप लगा दो, minus two minus zero minus two K cap. Clear है? X one sorry X two minus X one I cap, Y two minus Y one J cap, Z two minus Z one K cap. अब बच्चों हमसे मैग्नीट्यूड पूछा है डिस्प्लेसमेंट का, तो इसका मैग्नीट्यूड क्या हो जाएगा, पी क्यू वेक्टर का मैग्नीट्यूड अंडर रूट आई के साथ जो लिखा है उसका स्क्वायर, जे के साथ जो लिखा है उसका स्क्वायर, के के साथ जो लिखा है उसका स्क्वायर। मैग्नीट्यूड ऑफ डिस्प्लेसमेंट, ये डिस्प्लेसमेंट है बर्ड का पी क्यू, बाद वाला माइनस पहले वाला, ये वेक्टर था, अब मैग्नीट्यूड निकाल लिया उसका। पांच का स्क्वायर पच्चीस माइनस टू का चार माइनस टू का चार, पच्चीस चार ट्वेंटी नाइन और चार थर्टी थ्री। सब चीजें किस में है, मीटर्स में है, ये भी मीटर्स में आ गया। Magnitude of displacement is root thirty three metres. Clear है? फील हुआ, ये समझ में आया? ये किधर गए, माइनस जेड में। ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ समझ में आया? इसको उठा के इसके ऊपर रख लो, ईस्ट इधर नॉर्थ इधर, ये बाहर की तरफ जेड है तो अंदर की तरफ माइनस जेड। पॉज करके नोट करें, वन टू थ्री फोर फाइव। आगे बढ़ते हैं, बढ़िया सवाल, टू पॉइंट चार्जेस, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का सवाल है, अभी तो पढ़ा ही नहीं था इलेक्ट्रोस्टैटिक्स, ट्वेल्थ में है पहला चैप्टर, हाँ, कल ले जाओगे, टेंशन मत लो, वेक्टर का सवाल है। हाँ, two point charges Q1 and Q2 are placed at zero comma zero and one comma two comma two metre respectively. दो पॉइंट चार्जेस है Q1 Q2, यहां यहां रखे हैं, नाम दे देते हैं, हम बोलते हैं एक पॉइंट A है जीरो कॉमा जीरो कॉमा जीरो, इस पे चार्ज रखा है Q1, और दूसरा पॉइंट B है, यहां लगा लेते हैं वन कॉमा टू कॉमा टू, इस पे चार्ज रखा है Q2। Two charges Q1 and Q2 are placed at this and this respectively. They repel each other with a force of 3 Newton. Repel कर रहे हैं, लाइक चार्जेस होंगे, दोनों पॉजिटिव होंगे, रिपेल, दोनों नेगेटिव भी हो सकते हैं, रिपेल एक ही बात है, रिपेल कर रहे हैं, हमसे क्या मतलब Q1 Q2 क्या है, सेम साइन होगा, या तो दोनों पॉजिटिव या तो दोनों नेगेटिव, इसका है मतलब नहीं सवाल से। They repel each other with a force of 3 newton. ये इसको 3 न्यूटन से इधर रिपेल किया, ये इसको 3 न्यूटन से इधर रिपेल किया। न्यूटन थर्ड लॉ भी लग रहा है, every action has equal and opposite reaction. इसने इसके ऊपर एक्शन लगाया 3 न्यूटन, इसने इसके ऊपर रिएक्शन लगाया 3 newton. Action and reaction acts on different body, पढ़ा होगा। इसने इसको 3 न्यूटन से रिपेल किया, इसने इसको इधर 3 न्यूटन इधर, अच्छा ठीक है। The force on Q2 Due to Q one, Q two पे force due to Q one is F two one. बच्चों ये लिखने का तरीका होता है, अगर कहीं ऐसा लिखा हो force on two due to one, इसको ऐसे पढ़ते हैं, ठीक है, F two one, force on two due to one, कितनी दे रखी है, X I cap plus Y J cap plus Z K cap. क्या पूछा है, X plus Y plus Z, यानी ये फोर्स अगर वेक्टर फॉर्म में मिल जाए तो आप ये निकाल दोगे, ऑप्शंस दिए हैं। अच्छा, force on two due to one, ऐसा अच्छा नहीं लग रहा, सिर्फ एफ लिख लो, कोई दिक्कत नहीं, इससे कोई मतलब नहीं है इस सवाल का, ये तो एक तरीका होता है, नो, सिंबल होता है लिखने का। Force on two due to one, force on two due to one, ठीक है। अच्छा, force on two due to one, भाई ये इसको किधर, फोर्स ऑन सेकेंड, फर्स्ट की वजह से क्या इधर लगेगी, force on two due to one क्या ऐसे होगी, फोर्स ऑन सेकेंड फर्स्ट की वजह से रिपल्शन की इधर लगेगी। अच्छा बच्चों, इस फोर्स को हम क्या बोल सकते हैं, दो चीज से बना होगा ये वेक्टर, मैग्नीट्यूड से और डायरेक्शन से। ये हो गया इसका मैग्नीट्यूड, ये इसका डायरेक्शन। तुमको टू वन नहीं लग रहा अच्छा, तुम हटा दो, सिर्फ एफ लिख लो। F vector is equals to mod F into F cap लिख सकते हैं, मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन। मैग्नीट्यूड कितना है फोर्स का, तीन न्यूटन दे रखा है, they repel each other with a force of three newton. तो भाई ये तो पता था, क्या नहीं पता, इसका डायरेक्शन नहीं पता फोर्स का। एक यूनिट वेक्टर चाहिए इस डायरेक्शन का। हाँ, ऐसा सवाल तो किया था अभी अभी हमने। अगर आप इसका यूनिट वेक्टर निकाल लो, वही तो ये यूनिट वेक्टर है। आपको एक यूनिट वेक्टर चाहिए इस डायरेक्शन का। अगर आप ए बी निकाल पाओ, अगर आप ए बी वेक्टर फाइंड कर पाओ और ए बी का यूनिट वेक्टर निकाल लो, तो भाई ए बी का यूनिट वेक्टर इसी डायरेक्शन में होगा कि नहीं? A B cap, A B cap यही डायरेक्शन तो होगा। तो अगर आप ये यूनिट वेक्टर निकाल लो तो इसका यूनिट वेक्टर भी वही होगा भाई। हमको फोर्स के डायरेक्शन में यूनिट वेक्टर चाहिए। अब चाहे हम इसका कैप निकालें चाहे इसका, दोनों का कैप तो सेम ही आएगा क्योंकि दोनों का डायरेक्शन तो सेम ही है। नहीं समझे? हमको इस डायरेक्शन का यूनिट वेक्टर चाहिए था एफ टू वन कैप, तो हम ये यूनिट वेक्टर निकाल लें, ये भी तो इसी डायरेक्शन में है भाई। दोनों यूनिट वेक्टर का मैग्नीट्यूड सेम, दोनों का डायरेक्शन सेम, तो दोनों वेक्टर भी सेम हो जाएंगे कि नहीं? अरे भाई क्या A B cap F two one cap के बराबर नहीं होगा? एफ टू वन कैप ऐसे बना लो, इसका मैग्नीट्यूड वन, मैग्नीट्यूड वन, डायरेक्शन दोनों का सेम है, दो वेक्टर इक्वल हो गए, मैग्नीट्यूड भी सेम, डायरेक्शन भी सेम, दोनों यूनिट वेक्टर है, मैग्नीट्यूड वन, डायरेक्शन सेम। अब ए बी वेक्टर निकालना तो भाई बच्चों का खेल है हमारे लिए, अरे ये तो हम तुरंत कर देंगे। ए बी वेक्टर क्या हो जाएगा, बाद वाला माइनस पहले वाला, x two minus x one यानी one minus zero into I cap, one minus zero into I cap, y two minus y one यानी टू माइनस जीरो और साथ में लगा देंगे J cap, z two minus z one, two minus zero और जेड के साथ लगा देंगे के कैप। अब आपको इसका यूनिट वेक्टर चाहिए बच्चों, A B cap is equals to vector A B upon mod A B, I cap plus two J cap plus two K cap upon mod A B क्या हो जाएगा, अंडर रूट आई के साथ जो है उसका स्क्वायर यानी वन का स्क्वायर, जे के साथ जो है उसका स्क्वायर, के के साथ जो है उसका स्क्वायर। बच्चों ये कितना बन जाएगा, I cap plus two J cap plus two K cap, नीचे टू स्क्वायर फोर, फोर एट और one nine, under root nine is three. अब जो ए बी कैप है वही एफ टू वन कैप है, खेल खत्म हो गया है। Vector F two one is equals to three times of F two one cap, इस डायरेक्शन का unit vector A B cap भी लगा सकते हैं। कितना हो जाएगा, I cap plus two J cap plus two K cap divided by three, three से थ्री मर गया, आपको एफ टू वन मिल गया, I cap plus two J cap plus two K cap. So finally आपको आंसर मिला F two one is equals to I cap plus two J cap plus two K cap. Compare कर लो, एक्स की वैल्यू वन हो गई, वाई की वैल्यू टू हो गई, जेड की वैल्यू टू हो गई, X plus Y plus Z one plus two plus two पांच। क्लियर है? इलेक्ट्रोस्टैटिक्स के बारे में कोई इंफॉर्मेशन नहीं थी, वेक्टर से पूरे सवाल को हिला डाला। नोट करें, पॉज करके नोट करें, वन टू थ्री फोर फाइव। चलो भाई बढ़िया सवाल आ गया, JEE एडवांस का हलवा है। आज का लेक्चर बढ़िया से पढ़ा तो तुरंत हिला दोगे इसको। सवाल क्या है, three vectors P Q and R, तीन वेक्टर हैं, are shown in the figure. बच्चों एक पॉइंट P बनाया, एक पॉइंट Q बनाया, एक पॉइंट O। ये जो O से P को ज्वाइन किया इसको हम OP vector बोलते हैं, इन्होंने P बोल दिया, इनकी मर्जी, इसको OP vector ना बोल के P vector बोल दिया। O से Q को ज्वाइन करते हैं, हम बोलते हैं OQ vector, इन्होंने Q vector बोल दिया। Let S be any point on the vector R. Vector R कौन सा है बच्चों, ये है वेक्टर R, ये वेक्टर R है, ये रहा वेक्टर R। इन्होंने कहा let S be any point on the vector R, ये S एक पॉइंट है, वेक्टर R ये रहा इसके ऊपर।
इन्होंने OS को मिलाया और उसको OS vector की जगह S vector बोला। Let S be any point on the vector R. The distance between point P and S is B times of magnitude of R. बच्चों P और S के बीच का जो डिस्टेंस है that is B times of magnitude of R. बच्चों ये होगा पूरा मैग्नीट्यूड ऑफ R, ये कितना है, कोई variable B times of magnitude of R. The general relation among vectors P, Q and S. P, Q और S में कुछ रिलेशन है, ध्यान से देखो, S को सब्जेक्ट बनाना है, P, Q में रिलेशन चाहिए, R नहीं होना है। जरा इसको समझ लो क्या बोला है एक बार, जरा सवाल यहाँ पे देखो, थोड़ा कंफ्यूज हो रहे होगे। यहाँ पे O है, यहाँ पे इन्होंने बोला P है, यहाँ पे इन्होंने बोला Q है। बच्चों ये क्या हो जाएगा, OP vector, इसको इन्होंने P vector बोल दिया। ये क्या हो जाएगा, OQ vector, इसको इन्होंने Q vector बोल दिया। ठीक, अब एक बात बताओ ये क्या होगा, इसको इन्होंने R vector बोल रखा है, इसको इन्होंने R vector बोल रखा है, PQ vector को R vector बोल रखा है। बच्चों R vector क्या होगा, बाद वाला, भाई दोनों वेक्टर कैसे जुड़े हैं, दोनों वेक्टर कैसे जुड़े हैं, टेल से टेल जुड़े हैं। तो ये अगर R vector है तो R vector क्या होगा, बाद वाला माइनस पहले वाला, यानी Q vector minus P vector. शायद इन्होंने भी बता रखा है, R vector is equals to Q minus P। ये R है, बाद वाला माइनस, ये दोनों वेक्टर कैसे जुड़े हैं, दिस इज वेक्टर P, ये दोनों वेक्टर कैसे जुड़े हैं, टेल से टेल। आर वेक्टर क्या हो जाएगा, बाद वाला माइनस पहले वाला। फिर इन्होंने कहा कि आर वेक्टर के ऊपर कहीं एक पॉइंट एस है, O से S को जोड़ने वाले वेक्टर को इन्होंने S vector बोला, हम OS vector बोलते थे, उनकी मर्जी, उन्होंने नाम चेंज करके S vector कर दिया। अच्छा, और उन्होंने कहा कि ये जो PS है, the distance between the point P and S, ये जो है, जो PS है, that is B times of magnitude of R। जो PS का जो मैग्नीट्यूड है, ये PS vector एक बनेगा, इसका जो मैग्नीट्यूड है, ये जो डिस्टेंस है बच्चों, that is B times of magnitude of R। भाई आर का मैग्नीट्यूड ये होगा, इन्होंने कहा ये B times of magnitude of R है, डेफिनेटली B वन से छोटा होगा, डेफिनेटली B वन से छोटा होगा। अरे होगा कि नहीं भाई, ये पूरा मैग्नीट्यूड ऑफ आर, ये कितना है, B times of magnitude of R। इतनी इंफॉर्मेशन इन्होंने हमको भर दी। फिर हमसे पूछा कि पी क्यू एस में कौन सा रिलेशन सही है, इसमें आर नहीं है। कर ले जाओगे, ट्राई करो पॉज करके, आप पी एस वेक्टर लिखने की कोशिश करो, फिर हो जाएगा आपसे। पी एस वेक्टर लिखने की कोशिश करो, एक बार ट्राई करो पॉज करके, वन टू थ्री फोर फाइव। चलो हम ट्राई करते हैं अब। ये रहा खेल सारा, ये है वेक्टर पी, ओपी वेक्टर, ये है ओएस वेक्टर, ये है ओक्यू वेक्टर, जिसको इन्होंने क्यू बोला, एस बोला, पी बोला। मैं लिखना चाहता हूं पीएस वेक्टर, क्या लिखना चाहता हूं मैं, पीएस वेक्टर लिखना चाहता हूं, PS vector. I want to write vector PS. मुझे बताओ वेक्टर पीएस क्या हो जाएगा, ये रहा वेक्टर PS। क्या PS vector S minus P कर देंगे? PS दो वेक्टर हैं, ये P, ये S, ये ओरिजिन, इसको इन्होंने बोला है वेक्टर P, इसको इन्होंने बोला है वेक्टर S। दोनों वेक्टर कैसे जुड़े हैं? टेल से टेल। देखो इसी को वेक्टर S, इसको वेक्टर P। मैंने कहा PS वेक्टर क्या हो जाएगा भाई? दो वेक्टर टेल से टेल जुड़े थे, आपने एक के हेड से दूसरे के हेड की तरफ एरो खींची, क्या होगा? बाद वाला माइनस पहले वाला, यानी इसको हम लिख सकते हैं vector S minus vector P। बोलो क्लियर है? दोनों टेल से टेल जुड़े थे, आपने एक के हेड से दूसरे के हेड की तरफ चले, बाद वाला माइनस पहले वाला। अच्छा, अब बच्चों PS वेक्टर इन्होंने दे कितना रहा है? PS की वैल्यू दी है b इंटू मॉड are. मैं PS वेक्टर लिखना चाहता हूं, जरा ध्यान से देखें, मैं PS वेक्टर लिखना चाहता हूं। PS वेक्टर किससे बनेगा? मैग्नीट्यूड से और डायरेक्शन से। PS वेक्टर यानी magnitude of PS vector into direction of PS vector, magnitude of PS vector into unit vector है ना, PS कैप। बच्चों मैग्नीट्यूड ऑफ PS वेक्टर तो शायद इन्होंने दे रखा है, इसका मैग्नीट्यूड बता दिया है b times of magnitude of r, b times of. इसका यूनिट वेक्टर क्या होगा बच्चों, सोचो जरा। PS, ये रहा PS, PS इस डायरेक्शन का यूनिट वेक्टर है। क्या आर कैप इस डायरेक्शन का यूनिट वेक्टर होगा? अरे भाई ये रहा आर वेक्टर, ओए होए होए ये आर वेक्टर है। हमको यहां का यूनिट वेक्टर चाहिए, हम आर का यूनिट वेक्टर ना ले लें भाई। जिस डायरेक्शन में PS है उसी डायरेक्शन में आर है, दोनों का यूनिट वेक्टर सेम होगा। जैसे अभी हमने फोर्स वाले में किया, जैसे हमने वो बर्ड वाले में किया था जो उसमें प-, चला था 50 मीटर पर सेकंड से स्पीड वाले में। भाई जो PS का यूनिट वेक्टर है वो आर के यूनिट वेक्टर सेम ही तो है, इसी डायरेक्शन का यूनिट वेक्टर चाहिए, इस डायरेक्शन में आर भी है, जो आर का यूनिट वेक्टर होगा वही PS का होगा। तो यहां पे हम लगा सकते हैं आर का यूनिट वेक्टर, उठा के ये वैल्यू यहां रख दो, b into magnitude of r into r cap is equals to vector s minus vector p। अब मुझे बताओ बच्चों आर कैप क्या हो जाएगा? बहुत ही आसान सी बात पूछ ली मैंने। आर कैप क्या हो जाएगा? Vector r upon magnitude of r, रख देते हैं यहां पे b times of r mod r cap is vector r upon magnitude of r is equals to vector s minus vector. Mod r mod r cancel, b into vector r is equals to s minus p। कुछ तो रिलेशन बनने लगा। जरा देखो इन्होंने क्या बोला है रिलेशन में, P Q S में रिलेशन चाहिए, हमारे पास आर भी आ रहा है। ऑप्शन देखो सारे, S P Q और B दिख रहे हैं, आर नहीं है, और S को सब्जेक्ट भी बनाना है, आर नहीं दिख रहा ऑप्शंस में कहीं। अच्छा, मतलब यहां से आर हटाना है। बच्चों आर क्या हो जाएगा? Q minus P। R ये वेक्टर है, ये दोनों वेक्टर टेल से टेल जुड़े हैं, आर इसके हेड से इसके हेड, बाद वाला माइनस पहले वाला भी बताया था शुरू में भी।
स्टार्टिंग में ही बताया ये। ये रहा R vector, Q vector minus P vector. So R की जगह आप लिख सकते हो vector Q minus vector P is equals to vector S minus vector P। बच्चों सब्जेक्ट किसको बनाना है, S को सब्जेक्ट बनाना है, तो P को इधर ले आते हैं, B into vector Q minus vector P, P को इधर ले आए, plus vector P is equals to vector S। इसको सॉल्व करेंगे तो हम बोलेंगे vector S is equals to B Q minus B P और क्या है plus P, B Q minus B P plus P. So S is equals to B Q vector, यहां से P वेक्टर कॉमन हुआ, वन माइनस बी मिल गया, B Q into B Q plus P into one minus B. Option check करो, B इंटू टू क्यू ये तो नहीं है, B Q into P B minus one अपना क्या आ रहा है वन माइनस बी, ये तो नहीं है। तीसरा B Q one minus B into P मिल गया, B Q P into one minus B. Clear है? नोट करना हो नोट करें। यहीं पे आज का लेक्चर होता है समाप्त। पढ़ाई करते रहें। All the very best.